Hi guys, welcome to Guidely. तो आज के सेशन में हम लोग puzzle based on flat and floor based करेंगे। क्या अप्रोच होती है इसको इस तरीके से इसमें देखेंगे, तीन क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे, मजा आएगा। काफी अच्छे क्वेश्चन है आपके SBI PO pre as well as IBPS PO pre के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं, ठीक है ना। चलो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखो क्या क्वेश्चन कह रहा है कि एट पर्सन नेमली, ये पर्सन के नाम बोले गए हैं, live in four floor building mark one two four. इस तरीके से हमको एक स्ट्रक्चर बताया गया, यहाँ से हमको स्ट्रक्चर सिर्फ बताता है। पजल सिर्फ इतनी सी छोटी सी पजल है, इतनी छोटी आएगी, ठीक है। आगे देखो क्या बोला, चार तीन दो एक, ठीक है, इस तरीके से मुझे बना लेना है, ठीक। फ्लैट जीरो वन आपका ये है, फ्लैट जीरो टू आपका ये है, clear. Two person live between Q and H but both live in different flat. समझना, two person live between Q and H but both live in different flat. आगे देखो, अब ये कहने का मतलब ये हो गया, अगर मान लो Q आपका ये है तो ये दो पर्सन कौन कौन से इंक्लूड करेगा, ये वाला पर्सन और ये वाला पर्सन और H आपका यहाँ, क्योंकि Q और H का डिफरेंट फ्लैट है। अब सर ये नहीं कहना आप लोग कि सर आपने एक पर्सन लिया दो पर्सन, इसको क्यों नहीं काउंट किया, क्योंकि बिटवीन की बात करें तो जिनके बिटवीन में बोलते हैं उनको लेंगे इस तरीके से कि ये इसके बिटवीन में, इन दोनों के, तो इनके बिटवीन में ये दोनों हैं, इनको इनको एक्सक्लूड कर देते हैं, ठीक है, जब भी ये स्टेटमेंट आए। चलो आगे देखो करते हैं क्या क्या है, कहां बैठता है क्यू, कहां बैठता है एच, नहीं मालूम। G lives just below C is flat, just below G is flat, तो जी के जस्ट अबव सी मतलब ये दोनों सेम फ्लैट में होंगे, ठीक है। B lives just above F floor. अब यहां पे ये मतलब हो जाएगा कि एफ को कहीं पे भी रखो, एफ को कहीं पे रखो तो बी उसके जस्ट अबव रह रहा है। क्या कहा है, B lives just above the F floor, मतलब एफ मान लो यहां है तो बी यहां पे भी हो सकता है, यहां पे भी हो सकता है, मुझे नहीं मालूम, यहां पे ये चीज होती है, ठीक है ना। जब फ्लैट आ जाएगा तो इमीडिएट अबव ले लेंगे। आगे क्या कहता है देखो, and lives immediate west of Q, Q के इमीडिएट वेस्ट में बी है, क्यू के इमीडिएट लेफ्ट में बी है। M does not live on adjacent flat of B, मतलब एम और बी आपके एडजेसेंट में नहीं है। H lives on the floor above Q, ये लाइन ने कह दिया कि भैया स्टार्टिंग नीचे से करो, क्यू यहां रखा, बी यहां रखा, दो पर्सन ये हुए, दो पर्सन ये हुए, तो एच आपका यहां आ जाएगा। हो सकता है ऐसा। एक और केस बना बता देता हूं तुम लोग को, देखो एक और केस बना देता हूं इस तरीके से कि क्यू अगर ये हुआ तो बी ये हुआ और वन टू परसेंट करके ये एच हो जाएगा। यहां तक क्लियर है। अब आगे एक बात कहता है कि सी और जी एक साथ आएंगे, तो इस वाले केस में देखो तो सी आपका यहां हो जाएगा, जी यहां हो जाएगा, ठीक है ना। यहाँ वाले केस में सी जी सी जी काफी केसेस बन जाएंगे, कोई दिक्कत की बात नहीं। आगे देखते हैं क्या बोला है कि बी लिव्स, अच्छा एफ फ्लोर के जस्ट अबव जी, तो एफ तो यहां आ ही नहीं सकता ना, एफ तो आएगा नहीं, एफ कहीं ना कहीं यहां हो जाएगा, एफ कहीं ना कहीं, फिर जी यहां आएगा ही आएगा। अच्छा जी यहां लिखने का मतलब है सी कंफर्म मेरा यहां हो जाएगा, सी कंफर्म मेरा यहां हो जाएगा। आगे देखो क्या कहता है कि M does not live in the adjacent flat of B, तो बी अगर ये है तो एम यहां नहीं होगा, और यहां वाले केस में एम यहां नहीं होगा, एम यहां नहीं होगा, कंफर्म पता चल जाएगा, एम यहां आ जाएगा, एम यहां आ जाएगा। अच्छा एफ यहां आ जाएगा। इसकी तो जरूरत भी नहीं थी, कोई जरूरत नहीं थी, क्योंकि ध्यान से समझो क्या बोला है हमसे, तो यही बोला था ना कि एफ के कहीं ना कहीं ऊपर बी होगा, तो क्या मैं कभी बी को नीचे रख के चेक करूंगा? कभी नहीं चेक करूंगा। इसकी कोई जरूरत थी? कोई जरूरत नहीं थी, ये तो ऐसे ही हट गया। ये बच रहा आपका एक बचा आर, बस खत्म क्वेश्चन, इतनी सा क्वेश्चन था। आगे देखो क्या कहता है कि who among the following lives on adjacent flat of C। C के एडजेसेंट फ्लैट, एडजेसेंट मतलब या तो ये हो सकता है या तो ये, अब ये मत ले लेना यहाँ पे, ठीक है ना। तो H और G कहाँ दिख रहा है? H और G, option number B. Who among the following just below R's flat, R का फ्लैट, R का फ्लैट कहाँ दिख रहा है आपको? ये दिख रहा है, R के जस्ट बिलो कौन है? ये B है, तो B आपका हो जाएगा answer is the B is the करना। Which among the following pair of the person does not live adjacent flat. अच्छा Q और M, अगर हम Q और M को देखें तो ये एडजेसेंट है, C और G को देखें तो ये एडजेसेंट है, F और M को देखें, F और M तो ये भी एडजेसेंट है, R और Q को देखें, R और Q आपके एडजेसेंट नहीं है, क्योंकि एडजेसेंट मतलब कहने क्या बताता, या तो लेफ्ट राइट या तो अप डाउन, है ना। तो R और Q क्या है आपके एडजेसेंट नहीं है, तो इसका आंसर यही है, क्योंकि हमसे यही पूछा does not live on the adjacent flat, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा, काफी मजेदार क्वेश्चन है, मजा आएगा इसको करने में। चलो देखो क्या बोलता है कि टेन परसेंट है, ये बात बोली गई है वन टू फाइव, तो भाई फाइव फोर थ्री टू वन कर दिया। अच्छा कितने फ्लैट हैं? दो फ्लैट हैं, तो दो फ्लैट बना लेना, क्योंकि तभी तो टेन परसेंट हो जाएंगे, ठीक है ना। वन टू आपका जीरो वन और ये रहा जीरो टू, ठीक है। W and T lives in different flat number, ठीक है, W और T different flat number पे। C lives three floor above P but in different flat number. C live above P, कितने फ्लोर? वन टू, टू फ्लोर का गैप होगा, क्योंकि थ्री फ्लोर अबव बोला है, थ्री फ्लोर अबव। फिर से कह रहा हूं गलतियां मत करना, थ्री फ्लोर अबव मतलब टू फ्लोर का गैप लेंगे, और ये दोनों क्या हैं आपके डिफरेंट फ्लैट में है, ये चीज ध्यान रखना। आगे देखो क्या बोला है, T and B live on the same floor, T और बी आपके सेम फ्लोर में। K live just above G flat, G के फ्लैट के जस्ट अबव के रह रहा है, जस्ट अबव मतलब आपके एक सेम फ्लैट में रहेंगे। अच्छा आगे बोला and live east of C, अच्छा सी के ईस्ट में, सी के ईस्ट में मतलब ऐसे कुछ इस तरीके से बात बोला है। चलो ठीक है, देखते हैं कि कितने केसेस बनाऊंगा मैं। यहाँ पे मैं क्या कहता हूं कि यहाँ पे क्या कहता हूं क्या मैं कि सी यहां रखता हूं तो ई यहां रखूंगा, ठीक है, सी यहां रखूंगा तो ई, तो दो फ्लोर का गैप देखिए पी को यहां लिखूंगा ना, बात समझ रहे हो, क्योंकि देखो क्या बोला है, C lives three floor above P, मतलब P C live above P ना, कुछ ऐसा बनना चाहिए। तो हम ऊपर से शुरुआत करते हैं ना कि हम एक बार सी को यहां रखते हैं, ठीक है, तो सी के इसकी तरफ आपका कौन होगा, इमीडिएट वेस्ट में, यही तो बोला है। देखो कि आपका बोला है K lives just above G flat and K lives east of C, तो सॉरी यहाँ ईस्ट ऑफ के आएगा, के आएगा यहाँ पे, ये गड़बड़ कर दी तुमने, के यहाँ आ जाएगा। एक केस और बना लेते हैं फटाक से, जल्दी जल्दी में, ठीक है ना, जल्दी जल्दी में एक केस और बना लेते हैं। दूसरा केस आपका कि सी और के, अच्छा दो क्या बोला है, दो गैप हो जाएगा दो फ्लोर का, क्योंकि थ्री फ्लोर अबव बोला है ना, तो वन फ्लोर टू फ्लोर और ये रहा थ्री फ्लोर, आपका पी यहाँ आएगा क्योंकि सी और पी का डिफरेंट फ्लैट है, वन टू करके पी यहाँ आ जाएगा। ये चीज यहाँ तक क्लियर है, आई होप सबको क्लियर होगी, ठीक है ना। आगे देखें, T neither lives adjacent flat of B, sorry P adjacent flat of P, मतलब यहाँ नहीं टी होगा, टी यहाँ नहीं होगा, इसका मतलब T B T B okay, T यहाँ नहीं होगा, टी यहाँ नहीं होगा, टी यहाँ नहीं होगा, टी और बी, टी और बी तो सिर्फ एक यही पॉसिबिलिटी वाले किसमें बन रही है। अच्छा आगे बोला है nor lives on odd number floor, मतलब यहां पे भी नहीं हो सकता, यहां पे भी नहीं हो सकता, यहां पे भी नहीं होगा, यहां पे भी नहीं होगा टी। और अगर हम टी की बात करें तो अब यहां तो हो सकता है ना, इस फ्लोर पे, इस फ्लोर पे तो हो सकता है जो कि इवन फ्लोर है, और वो पी के एडजेसेंट में भी नहीं आ रहा है टी। टी जैसे यहाँ पता चला टी यहाँ है तो बी यहाँ हो जाएगा कंफर्म। यहाँ देखो क्या आ जाएगा, यहाँ पे क्या बात बच जाएगी भैया, टी तो यहाँ आएगा नहीं, टी वैसे भी यहाँ नहीं आएगा, टी वैसे भी यहाँ नहीं आएगा, टी और बी के लिए एक यही पोजीशन बचती है, टी और बी के लिए एक यही पोजीशन बचती है कि एक यही आएगी और कहीं कोई केस नहीं बन रहा है। आगे कहता है two person live between V and W who lives above V. अच्छा वी और आ, कि बोला है P and H does not live on the same floor, okay two person live between V and W. अच्छा वी और डब्ल्यू के बीच में टू पर्सन है, ओके, और बोला क्या है W and T lives in the different flat number, ये लाइन बोल दी गई है। तो टी अगर इस फ्लैट में है तो डब्ल्यू यहां कहीं, और अगर हमने वी को यहां लिखा, बोला है वी और डब्ल्यू के बीच में दो पर्सन, तो दो पर्सन इनको इनको इंक्लूड करोगे ना, तो वी आर के डब्ल्यू तो लिख नहीं पाओगे, डब्ल्यू यहां लिखोगे इस जगह। अगर हम डब्ल्यू यहां रखते हैं तो क्या केस बनता है ये देखो, चलो वी को यहां रखा, चलो वी को यहां रखा तो क्या बनेगा, डब्ल्यू यहां आएगा क्योंकि डब्ल्यू और टी। अच्छा तो दो केस बन रहे हैं यहाँ पे। आगे देखते हैं कि कोई और कोई पॉसिबिलिटी तो नहीं छोड़ रहे हैं। आगे बोला है who lives above V, P and H does not live on the same floor. अच्छा पी और एच आपके सेम फ्लोर में नहीं है, कोई बात नहीं। के यहां लिखे हो, के के तुरंत ऊपर जी क्यों नहीं लिखा आपने, सॉरी जी नहीं, जी के अबव के बोला है, तो के ये है तो जी यहां आ जाएगा ना, जी के अबव के, तो ये लिखो ना, ये मेन लाइन थी, ये आपने कर दिया। अब आप बताओ मुझको कि अगर वी यहां लिखोगे तो मजबूरी में डब्ल्यू यहां लिखोगे ना, मजबूरी में, तो जो कि गलत हो जाएगा। इसका मतलब वी यहां आएगा, डब्ल्यू यहां आ जाएगा, ठीक है, वी आएगा डब्ल्यू। अच्छा एच तो यहां नहीं सकता क्योंकि पी और एच सेम फ्लोर में नहीं हो सकते, तो एच ये हो जाएगा और आपका डी ये हो जाएगा, तो करेक्ट आर्गुमेंट तो आंसर आपका ये हो गया। आओ इस केस की बात कर लेते हैं ना। अच्छा इस केस में हम देखते हैं कि टी और बी की, तो अगर हम बात करें तो इस केस में, इस केस में टी और बी के लिए यही पॉसिबिलिटी बन रही थी, पर यहां मैं जी को छोड़ रहा था जिसकी वजह से टी और बी के लिए लाइन बन रही थी, पर ना तो टी और बी यहां आ सकता है, ना तो टी और बी यहां आएगा, ना तो टी और बी, तो ये तो केस यूजलेस हुआ, ये मेरा राइट आंसर है, ठीक है। नेक्स्ट आंसर देखते हैं कि क्या आता है इसका। क्या बोला, who among the following live on adjacent flat of D. D कहां है आपका, डी है, तो टी और पी, टी और पी, पी और टी, ये रहा। Find the odd among all five pair, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। सी वी एच, तो देखो सी नीचे गए और फिर ऊपर चले गए, गए, एक ये पेयर बना। जी बी के मतलब पहला लेटर सेंटर में, फिर नीचे, फिर के। अच्छा के डब्ल्यू एच, के नीचे, के बीच में, के क्या हुआ, के डब्ल्यू एच, के डब्ल्यू एच, के डब्ल्यू एच, जी, के डब्ल्यू और जी, ऐसा बन रहा है। अच्छा चलो ये भी सही है, देख लेते हैं। के डब्ल्यू जी, एक सेकेंड यहाँ पे थोड़ा समझने वाला है। के डब्ल्यू जी, तो के डब्ल्यू और जी, और के जी बी में क्या है, के जी और बी। समझ रहे हो क्या कंसेप्ट बन रहा है यहाँ पे, सी वी एच, वी और एच। देखो एरो देखो ना, तुम एरो से समझो कि क्या हो रहा है। मिडल वाले को पकड़ा, ऊपर गया, नीचे गया, लेकिन यहाँ पे एक ही साइड एरो बन रहा है, बन रहा है कि नहीं? तो आपका क्या हुआ, K G B is the correct answer. बाकी कोई सा भी तुम कॉम्बिनेशन उठा लो, एरो या तो ऐसे जाएगा या तो ऐसे, एक डायरेक्शन में एरो सिर्फ और सिर्फ के जी बी में ही बन रहा है, ठीक है ना। Who among the following person live on the floor mark 5, तो पांचवें फ्लोर पे, पांचवें फ्लोर पे एच और डब्ल्यू बन रहा है, आपका एच और डब्ल्यू ये रहा। अब last question of the day है, काफी अच्छा क्वेश्चन, मजा आएगा इसको करने में, चलो करो। चलो देखो इस क्वेश्चन को, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, दो पॉसिबिलिटी बना के इसमें करना, ठीक है ना। बाकी के क्वेश्चन में 1 और 2 में तो पॉसिबिलिटी की जरूरत नहीं थी, बट वो मैंने बना दी थी। 12 पर्सन्स की बात बोला गया है, ठीक है। अच्छा कितने फ्लैट हैं, 3 फ्लैट हैं, ओके। यहां से मेरा क्वेश्चन शुरू होता है और यहां पे मेरा क्वेश्चन गलत होता है, ठीक है। आगे क्या बोला, कितने फ्लोर हैं, 4 फ्लोर हैं, तो 4 3 2 1। और कितने फ्लैट मैंने बनाए हैं, यहाँ पे 3 फ्लैट है, तो मैंने दो पॉसिबिलिटीज को लेते हुए चलना है यहाँ पे। तो flat number 1, flat number 2, flat number 3। Colour change कर लेते हैं इसी के साथ साथ और देखते हैं flat number 1, flat number 2 और फ्लैट नंबर 3। आगे कहता है V lives on even number floor and even number flat. Direct हम इसको फिक्स कर सकते हैं वी को इवन नंबर फ्लोर और इवन फ्लैट, क्योंकि मेरा 0 1 ये है, 0 2 ये है और 0 3 ये। सिमिलरली 0 1 ये है, 0 2 ये है, 0 3 ये है, तो वी मेरा यहाँ हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं आता। आगे देखो क्या बोला है, आगे बोला है 3 person live between M's floor and B's floor. क्या बोला है, 3 person live between M floor and B floor. M और बी के बीच में 3 पर्सन। अब वो 3 पर्सन कौन से होंगे, 1 2 3, कुछ ऐसे होने चाहिए, ठीक है। आगे देखो क्या बोला है, M 3 person live between M floor and B floor who live immediate west of R. तो ये क्या है, बी आपका इमीडिएट वेस्ट किसके है, आर के इमीडिएट वेस्ट में, तो आर के इमीडिएट, आर यहां वाले फ्लैट में तो कभी नहीं आएगा क्योंकि आर के इमीडिएट में जगह ही नहीं है। आगे देखो कहता है G lives on the same floor of P but just above K, मतलब जी जो है किसके अबव है, जस्ट अबव के के है, के के जस्ट अबव। आगे कहता है G lives on the same floor, मतलब सेम फ्लोर है जी और पी का same floor. H live two flat below P, ठीक है, वन टू एच ये करोगे नहीं, क्या बोला है टू फ्लैट बिलो, तो मतलब एक का गैप देखिए एच ऐसे लिखोगे और सेम फ्लैट में होगा। ऑलरेडी मैंने प्रीवियस क्वेश्चन बताया, सेम फ्लैट में होगा। H lives two flat below P and lives immediate west of V, मतलब वी के इमीडिएट वेस्ट में एच यहां आ जाएगा, एच यहां आ जाएगा, कोई दिक्कत नहीं यहां पे किसी को होनी चाहिए, आई होप सो। आगे कहता है K neither lives adjacent flat of V, K और वी एक दूसरे के एडजेसेंट में नहीं है, nor K lives on the adjacent flat of B, और के और बी भी एक दूसरे के एडजेसेंट में नहीं है। आगे W and B lives on adjacent flat, अब समझो यहाँ पे W और B lives on the adjacent flat, तो अब W और B ऐसे हो सकते हैं या फिर W और B कुछ ऐसे होंगे, या तो वो लेफ्ट राइट होंगे या फिर अप डाउन होंगे, यही तो बात बोली गई है। आगे देखते हैं, C lives immediate west of M's flat, अच्छा M के इमीडिएट वेस्ट में तो C आ रहा है, M के इमीडिएट वेस्ट में C आ रहा है। आगे कहता है क्या कि C and B lives in the different flat number, यहाँ पे ये चीज समझो, C और B आपके क्या है डिफरेंट फ्लैट नंबर पे आएंगे, C और B। अब यहाँ पे क्वेश्चन बात बनती कि सर स्टार्ट कहाँ से करें। अच्छा अब देखो कितने केसेस बना लोगे तुम, देखो आपका G और P, देखो यहाँ पे G और P वाली कंडीशन हो सकती है, M और B वाली कंडीशन ये भी हो सकती है, M और B। तो अगर हमने कहा कि M आपका यहाँ है तो तीन परसेंट एक दो तीन, देखिए हमको R को यहाँ लिखना, अगर हम M यहाँ कहीं सोचे होते, कहीं पे भी हम कह रहे हैं, तो वन टू थ्री करके हम R यहाँ लिखते और R के इमीडिएट वेस्ट में B नहीं कर सकते ना, नहीं कर सकते बिल्कुल भी। तो M कहाँ होगा, M यहाँ होगा कहीं ना कहीं, मुझे नहीं मालूम कहाँ, लेकिन होगा यहाँ। समझना इस चीज को, एक दो तीन करके आर को यहां लिखना पड़ेगा, आर कहां होगा नहीं मालूम, लेकिन ये भी बात मालूम है कि एम के इमीडिएट वेस्ट में सी, तो यार एक काम करते हैं ना, एम यहां सी यहां, आगे एम यहां सी यहां, कुछ गलत तो नहीं किया हमने, एकदम सही किया। अब तीन परसेंट एक दो तीन करके आर यहां आ जाएगा, इन, इन, इस जगह आएगा इस फ्लैट में। अच्छा आर यहां आ गया, मान लो आर यहां आ गया, फिर डब्ल्यू भी देखना पड़ेगा, डब्ल्यू और आर आपके क्या है एडजेसेंट में होने चाहिए, होने चाहिए कि नहीं होने चाहिए, कोई बात नहीं। अगर हमने कुछ ऐसा किया कि आर आपका यहां आएगा तो आपका डब्ल्यू भी यहां आ सकता है, क्योंकि आर डब्ल्यू और बी ये एक साथ होंगे ना। अगर हमने कहा कि आर और बी ऐसे हुआ, आर यहां हुआ बी यहां हुआ, आर यहां हुआ बी यहां हुआ, आर यहां होगा, तो आपका बी डब्ल्यू एडजेसेंट में नहीं आएगा। अब समझो यहाँ पे क्या बात बन रही है, आर के इमीडिएट वेस्ट में बी बन रहा है, बन रहा है, और डब्ल्यू और बी क्या है एक दूसरे के एडजेसेंट में। अब सुनो यहाँ पे अगर हमने आर यहां लिखा और बी यहां लिखा तो डब्ल्यू अल्टीमेटली मेरा यहीं आएगा ना, और कोई ऑप्शन नहीं मेरे पास ना।
अच्छा, अब एक चीज सुनो यहाँ पे जो मैं समझाना चाह रहा हूं, अगर आर यहां लिखोगे तो बी यहां लिखे, क्या मैं डब्ल्यू को एडजेसेंट में बैठा पाऊंगा? यार ऊपर नीचे कहीं नहीं बैठा पाऊंगा मैं। इसका मतलब आर मेरा ये हो जाएगा, बी मेरा ये हो जाएगा, डब्ल्यू मेरा ये हो जाएगा। सिमिलरली अगर हम यहां देखें आर बी तो डब्ल्यू यहां आएगा ना, तो आर बी और डब्ल्यू यहां आएगा। इन दोनों में अभी सब क्या है दिक्कत, कोई दिक्कत तो नहीं होगी यहां पे किसी को भी। अच्छा, पी और एच की अगर हम बात कर रहे थे, पी और एच के बीच में, तो जैसे ही मैंने एच को लिखा तुमने पी को क्यों नहीं लिखा? भाई पी मेरा यहां कंफर्म हो जाएगा, पी मेरा कंफर्म यहां हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं यहां पे किसी को होनी चाहिए थी। अच्छा, अब आगे देखो क्या बोला है कि के और वी एक दूसरे के, तो के यहां तो आ ही नहीं सकता ना, के के ऊपर ठीक जी आएगा नहीं, तो के कंफर्म यहां हो जाएगा, जी कंफर्म यहां हो जाएगा, के तो यहां आएगा नहीं, तो के और जी वाली कंडीशन हम फिक्स ही नहीं कर पा रहे हैं यहां वाले केस में, तो के और जी ये हो जाएगा। अब आपका कौन बच रहा है, डी और टी बच रहा है। अब सीधी सी बात है, टी के बारे में कोई बात यहाँ पे बोली गई थी, एक सेकंड के लिए मैं यहाँ पे देख लेता हूँ, टी के लिए कोई बात बोली गई थी, टी या बी, टी या डी के लिए कोई बात बोली गई थी, तो देख लेते हैं टी के लिए आपको कोई बात बोली गई है, के और वी आपका डी, और ये बोली गई है कि ये कि एम डी के बारे में बोली गई है कि C lives immediate west of M, C के आ, आपके क्या बोला, एम के इमीडिएट लेफ्ट में सी बोला है, और एम की ही बात हो रही है जो कि एडजेसेंट फ्लैट डी का नहीं, मतलब डी यहां नहीं लिख सकते हो, डी यहां लिखोगे, बच क्या रहा है टी, टी ये हो जाएगा आंसर आपका डन। ठीक है, तो आई होप आपको क्वेश्चन काफी अच्छे लेवल का लगा होगा। तो अगर आप चैनल पे फर्स्ट टाइम है तो जरूर सब्सक्राइब करके जाइए और शेयर जरूर कर दीजिएगा अपने दोस्तों के साथ। और अगर आपको कोई भी डाउट होता है इन तीनों क्वेश्चन में तो आप मुझे आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। तब तक के लिए टाटा बाय बाय।